Face Foundation Face Foundation आपकी Makeup Kit का वो Part है जो Essential Part है और आज हम आपके उस Essential Part के भ्रम को तोड़ने के लिए वीडियो लेकर आए हैं आपको बताने जा रहे हैं घर में बनने वाला Face Foundation जो आपकी Skin को नरिश भी करेगा और Foundation का भी काम करेगा और ये आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं कि कुद्रती चीजों से बनी हुई कोई चीज mix करके घन में बनी हुई चीज हजार गुना प्योर होती है उन चीजों की जो ये विदेशी कमपनियां chemicals को stack करके बना रही हैं और जो तमाम बेमारियों का आज के वक्त में कारण बन रहा है। नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखना हुमियोपैथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका एक बार फिर स्वागत है। साथियों, यहाँ वीडियो भी हमारे समाज परिवार के महिलाओं को डेडिकेटेड है। महिलाओं को डेडिकेटेड इसलिए है कि फेस फाउंडेशन की जरूरत होती है, वो समाज और परिवार के महिलाओं को जादा होती है। और क्यों नहों हर कोई अच्छा दिखना चाहता है और आज कल जो दिखता है उसी की कीमत है और फेस फांडेशन की जहां तक बात है तमाम आप लोग फेस फांडेशन लेती हैं महंगे महंगे और अपनी स्किन को नुखसान पहुचाती है लॉंग टर्ण यूज से होता ही है कि आपके फेस पर इंकल्स परते हैं जो रियां आती हैं जाईयां भी आती हैं और फेस के टिशू को नुखसान पहुचता है तो आज हम साथ ही हूँ आपके लिए बड़ा अच्छा एक नुस्खा लेकर आएं जो आप घर में फेस फांडेशन बना सकती हैं और भाँ फेस लागाके आप अपनी स्कीन को भी नरिश कर सकती हैं इसकीन में शायन भी ला सकती हैं और चीज कुद्रती होती है जो पुद्रत की डिडियेट से बनी है वह हर सूरत में उससे अच्छी होगी जो केमिकल से बिदेशी कमपनीयों की बनी चीज़े हैं तो बहुत ही अच्छा है नुसका साथियों आज हम आपके लिए लाएं जो आपके मेंकप के फांडेशन का काम करेगा, आपके स्कीन को फ्लॉलेस करेगा, चिकना करेगा, गटे बढ़ेगा और आपको ठीक करेगा और साथियों आपको इस नुसके के लिए कुछ जादा नहीं करना है, थोड़ी सी मेनत जरूर करनी है आपको लेना है एक चमच कॉन्ड स्टार्च पाउडर ये सब चीज़ें आपको बजार में मिल जाएंगी, नेट पे मिल जाएंगी मैं आपको रास्ता दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा आप फॉलो अप करिएगा थोड़ी मदद आप अपनी करिएगा, थोड़ी मदद मैं करता हूँ आपकी और कुल मिला कि आपका काम बन जाएंगी, ऐसी मेरी मंशा है तो आपको एक चमच ले ना है, कौन स्टार्च पाउडर, आप Google का लीजेगा आपको अगर मन में आ रहा हूँ, यह कौन स्टार्च पाउडर क्या होता तो इसका जवाब गूगल बाबा देंगे या आधा चमच आपको कोका पाउडर ले लेना है थोड़ा सा एक चोथाई छोटे चम्मच का एक चोथाई आपको सिनमन यानि दालचीनी का पाउडर ले लेना है पांच बूंद आपको जोजोबा ओईल ले लेना है और चार से पांच बूंद आपको एलमंड ओईल यानि बादाम का तेल ले लेना है ये पांच चीजे हो गई साती हो, इनको आपको मिला लेना है और आपको मेकप ब्रश से एपलाई कर देना है, ये आपका एक पहतीन फाउंडेशन का काम करेंगे मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, हाला कि आप रिवाइंड करके देख सकते हैं पहला इंक्रिएंट है कॉर्ण स्टार्च पाउडर एक चम्मच, दूसरा इंक्रिएंट है कोका पाउडर आधा चम्मच, तीसरा इंक्रिएंट है सिनेमन पाउडर बहुत थोड़ा सा, चौथा इंक्रिएंट है चार से पांच पूंद जोजोबा ओईल, और पांचवा इंक् चेरे पे जैसे भी आप एप्लाई करती हों, वैसे आपको एप्लाई कर देना है, थोड़ा बहुत अगर सूखा हो या ड्राय हो, तो आप ऐलमंड और जोजुबा और बढ़ा सकती है या घटा सकती है, जो आपके चेरे पे जित्ता रुख जाए वो फाउंडेशन उस आप से करियेगा साथियो नुसका, मज़िदार नुसका है, एक बार करके देखने में क्या बुराई है, एडवेंचर बहुत बढ़िया चीज होती है, मेरा भी एडवेंचर है, मैं ये आला पहने हूँ, मैं आला पहनने के नाते, मेरा ये काम नहीं है कि आपको मेकप बताओं, मेर काम नहीं है लेकिन एक adventure में बुराई नहीं है दवा हम लोग 300 मरीज रोज देखते हैं भगवान की क्रपा से हज्जारों लोग online दवा ले रहे हैं तो वो तो हमारा चली रहा है काम लेकिन थोड़ा साइडवेंचरस होके मैं आपके सामने नुस्खे भी ला रहा हूं इसी तर पाक्स में foundation रखा है उसे बेहतर आपको मैसूस करा रहा है कि नहीं आप comment portion में लिखिए समाज भी जाने आप भी जाने हम भी जाने खराब हो तो भी अच्छा हो तो भी मन में query हो साथ हो तो WhatsApp करिए हमारे WhatsApp नंबर पर प्रयास करूंगा आपकी बात का जवाब दे सकूं करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो यहीं प्राप करते रहेगा आपका साथियों हमारे साथ इतना वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करता वक्त देने के लिए हो तो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो। खटे हैं दो आगा चेसा आगा नहाँ आगा चाहाँ आगा आगा । कर दो कर दो कर दो दो